रिसब पंत का जलवा बरकरार जी हाँ दोस्तो इतने बड़े एक्सिडेंट होने के बाद भी उनका जलवा अब भी कायम है दोस्तो जहां बड़े बड़े भारतिये क्रिकेटर नहीं कर सके वहां रिसब पंत ने कर दिखाया है पूरी जानकारी के लिए आप इस वीडियो में अंध तक बने रहें जैसा कि आप जानते हैं कि वर्ल्टेश चेंपियंसीब 2023 का फाइनल मैच भारत और उस्ट्रेलिया के बीच दा ओवल में साथ जून से खेला जाना है इस मैच के लिए दोनों टीमों का एलान पहले ही हो चुका है इन सब के बीच क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ने 2021-23 वर्ल्टेश चेंपियन की टीम का एलान कर दिया है इस टीम में 20 पोटक बेट कीपर बल्लेबाज रिसब बंत को भी सामिल किया गया है पंत के अलावा टीम इंडिया के दो खिलारी भी इस टीम में अपनी जगाह बनाने में काम्याब रहे हैं किरकेट.com.eu ने 2021-23 में हुए वर्ल्टेश टेंपियन्सिप परफॉर्मेंस के आधार पर 11 खिलारी चुने हैं टीम इंडिया के रबींदर जडेजा, आरस्विन और रिसब पंत को इस टीम में सामिल किया गया है रिसब पंत बताओर विकेट टीपर टीम में हैं वहीं भारत के धाकर बल्लेबाज, रोहित सर्मा, केल राहूल और यहां तक बिराट कोहली को भी इस टीम में जगाह नहीं मिली है भारत के तिन प्लेवर के अलावा और कौंग कोंग से खिलारियों के इस टीम में सामिल किया गया है आएए वो भी जानते हैं इस टीम में तिन आस्ट्रेलिया, दो इंगलाइन के तो एक खिलारी पाकिस्तान, स्रिलंका और साउथ अफरिका के हैं जैसा कि आप जानते हैं कि भारत और आस्ट्रेलिया के बीच बर्ल्टेस टेंपियनसिप का फाइनल मैच 7 जून से 11 जूनता किंग लैंड के केनिंग टन ओवल के मैदान पर खेला जाएगा टीम इंडिया ने लगातार दूसरी बार बर्ल्टेस टेंपियनसिप के फाइनल में जगह बनाई है लेकिन पिछली बार फाइनल में टीम इंडिया को नीजलेंड के हातों हार का सामना करना पड़ा था तो दोस्तो ऐसे ही चांकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भुले धन्यवाद